एलो वाचेज बीदर वाचेट के एक और शांदार जानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं मायर एक डेमिया के लेटेस एपिसोड की जो क्यों होने वाला है मायर एक डेमिया सीजन 7 एपिसोड नमबर 15 तो आपका टाइम ब तो चलते हैं कि हैर एपिसोड में एक नए बंदे को शाउट आउट देते हैं इसी तरीके से इस एक जाने वाली आपिसोड करने करेंगे तो फिर आगया आने वाला समय वैसा ही होगा जैसा आभी तक पीता है यानि कि वो लोग कूटे जाएंगे काटे जाएंगे प्रताडित किये जाएंगे और क्यूंकि वो बाकी सारे हेट्रमॉफ का स्पोक्स परसन था तो उसकी बाद सुनते ही सारे बच्चे और भी ज्यादा एनरिचेटिक हो जाते हैं वो सारे बंदे तयार हो जाते हैं तरह आटायक करने के लिए फिर हमको दिखाया जाता है जो की फाइनली ऑस्पिटल के अंदर कुसे में कामयाब हो जाता है और बैक्राउंड में हमको ये भी बताया जाता है कि कुरूगीरी का क्वर्क ये बैटल कंप्लीटली डिसाइड करेगा पीछे बहुत सारे बंदे और भी आजाते हैं ऑस्पिटल के अंदर वहां पर बहुत बड़ी डॉक्टर और नर्सिस की चेन होती है जो की प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं पेशन्स को उनके साथ कुछ हेटरमॉफ भी होते हैं और ताफी सारे नॉर्मल इंसान भी होते हैं फिर अब एक फ्लैश बैक सीन द बनाया है इसका मतलब वो लोग अच्छे की साइड में नहीं हैं और यह देखने के बाद वो लोग थोड़ा सा घबरा भी जाते हैं फिर आता है इस अपसोड का इंट्रो और इंट्रो के बाद हमको एक फ्लैश बैक एक मेमरी लेन जैसा सीन दिखाय जाता है जहां पे स्प पीछे आता है प्रेजेंट माइक हमको यह भी बताया जाता है कि आल फॉर वन ने स्पिनर को एक आडियो रिकॉर्ड़ेट दी थी क्योंकि कुरूगीरी जो की नौव है वो के ओलो के ओल शिगराकी के आडियो पे ही काम करता है शिगराकी या फिर आल फॉर वन के आडियो पे तो अगर वो आडियो सुनने में कामयाब हो जाता शिराकूगो या फिर कुरूगीरी तो फिर वो काम करने लगता सारे काम पंपीट कर देता पर इससे पहले स्पिनर कुछ कर पाया है जैसे मैंने बता है उसके पीछा जाता है प्रेजेंट माइक और अपनी वॉइस का उसके पूरे स्केल्स को वहीं पर कमप्रीटली डिस्ट्रॉई कर देता है और साथ ही में वो डिस्ट्रॉई कर देता है उस चेंबर को जिस चेंबर के अंदर होता है कुरूगीरी और फिर इस अप्सोर्ट का टाइटल रिवील होता है जोगी है बटरफ्लाई एफेक्ट ए जा रहा होगा जो मिस्स कर देगा इसी काण उसका एक नंबर कम होजाएगा एक नंबर कम हो जाएगा तो उसके बहुत सारी बाते हैं पर उसको में कुछ ज़्यादा जरूरत आगे नहीं बढ़ने वाली है बेसिकली प्रेजेंट माइक अपने आसपास के लोगों क्लियर करने के बाद हॉस्पिटल के अंदर जाने लगते हैं और उसके जस्ट बात का सीन हमने अभी देखाई था उसके अलावा बाकी सारे जो राइटर्स अंदर गए थे ऑस्पिटल के वो बाहर आते हैं वो बाकी लोगों को समझाते हैं कि कैसे उनको भी लग रहा है कि ये जो हो रहा है वो गलत हो रहा है इक्वैरिटी का मतलब हमेशा रिवेज लेना नहीं होता आप बदला लेगे कुछ भी ठीक नहीं कर सकते हैं आप माफी करें लोगों वो आगे बढ़ सकते हैं और खुद को आगे बढ़ा सकते हैं ये सब बात सुनते हैं किसी की तरफ से ओपोजिशन आता है कुछ लोग साइड लेते हैं पर बेसिकली अंत्वे पूरा मामला शांत हो जाता है और फाइनली वहाँ पे सारा मामला शांत होने के बाद काफी सारे हीरोज और वी अंदर जाने को पा जाते हैं आस्पिटल के अंदर फिरम को अंदर का सीन दिखाय जाता है जहाँ पर spinner पड़ा हुआ होता है और के सामने पड़ा होता है कुरोगी दी वो बोल रहा होता है कि my mind is black तभी उसको अलका ऐसा flashback यादाता है कि कैसे वो टीवी पर देखता था वो एक gamer हुआ करता था फिर उसको वो सब यादाता है जो कि शोजी ने किया है फिर उसको शिगराखी की memory हिट करती है वो याद करता है कि कैसे वो दो लोग मिलके games खेला करते थे वहाई दूसरी तरफ present mike भी अपनी memories को याद कर रहे होते हैं वो सोच रहे होते हैं कि कैसे शिरा को वो उन लों के लिए बहुत ज्यादा pleasant memory है तो अगर वो present memory है तो उसको अब मर जाना चाहिए और वो memory की तरह ही रहना चाहिए basically present mic इस moment में शिराकुमो के ओपर एक attack करने वाले थे ताकि उसका काम भाई पर ख़दम कर सकें और इस battle से completely उसको out कर सकें वो सोच रहे होते हैं कि कैसे वो आईजवा और शिराकुमो बहुत कमाल की फ्रेंड्स हुआ करते थे और उन तीनों के पास बहुत सारी beautiful memories हैं और कोई भी incident को उस memory को cloud करने का अधिकार नहीं है पर इससे पहले कि वो चिला पाए spinner शिगराकी का एक हाथ उसके मुँपे ले जाके रख देता है और जैसे वो करता है तुरण चिला देता है present my उस चिलाने से spinner तो आई गिर जाता है क्योंकि कुरुगीरी की consciousness वापस आ गई होती है और कुरुगीरी अपनी consciousness वापस आते ही जो करेगा वो तुम्हें पता ही है पर तभी scene cut हो जाता है और आपको दिखाई जाती है BCD News जहां पे एक बहुत ही सुन्दर सी लड़की weather report दे रही होती है बेसिकली वो बात कर रही होती है कि कैसी यहाँ पर आग लगी बहाँ पर fighting हो रही है इसी current यह weather में forecast change हो रहा है बारिश हो रही है और यहाँ पर हमें एक और बार butterfly effect के बारे में समझाया जाता है जहां पे वो लड़की कहती है कि क्या पता ब्राजील में एक चोटी सी butterfly ने जो अपने पंख़ड बढ़ाये थे उसी के वैनर टेकसेस में hurricane आ रहा है एक चोड़ा सहाबा का जोका जोका जोकी ब्राजील में निकला था वो टेकसेस में United States में आते आते एक hurricane बन गया है similarly heroes की चोटी चोटी गलतियां आज बहुत बड़ी गलतियों में बदल चुकी है basically वो all for one की side होती है no वो यही बैर लेके उस live media के सामने भी खड़ी हो जाती है सब लोग चिला रहे होते हैं कि बंद करो बंद करो शो बंद करो भाई एड्स लिक्या उपर उससे कोई फरक नह होता है और वो एकलाता होता है जो कि लड़ने की condition में होता है पाकी सारे लोग उसकी heat से बहुत दूर भाग रहे होते हैं इंजिनियम कहता है शोटो को कि वहां से कटलो भाई तुम तुम भी जल जाओगे पर शोटो को यकीन नहीं हो रहा होता है चुकि पहली बात तो उसक से कोई फर्क नहीं पड़ता कि अब वो क्या करें क्योंकि उसकी बॉड़ी धीमें क्रमबल हो रही है और वो कोई चांस नहीं है कि वह उड़के यहां से गुंगा विलेच साइट पर उसको काफी जा रहा होता है और तभी खुल जाता है और फाइनली कामियाब हो जाता है दूसी तरफ जाने के लिए पर उससे पहले हमको कॉफी ने स्काई का सीन दिखा जाता है जा पर मोनमा अभी भी कंप्लीटली फाइट को रोक के रखा होता है अपने एरेजर की मदद से वह कह रहा होता है कि यह फाइट 100% टेक्सबुक में जाने वाली है तो फिर मैं पूर पर उससे बड़ी प्राबलम अब हमारे सामने आ चुकि हम दूसरी वाप से निकलते वे देखते हैं किसी और को नहीं बल्कि ट्वाइस को फिर हमको बताए जाता है कि एक्चली में ट्वाइस नहीं है बल्कि यह वो लड़की है उस लड़की के अंदर का गुस्सा है जो की स्ट्राइस बन के सामने आया है फिर और वर वन अपनी बादे करना चालू करता है और फिर उन बताता है कि वह में इसा बैट करता है हमको कुछ मिनट पीछे का सीन दिखाया जाता है जहां पर अभी भी सब लोग लड़ रहे होते हैं उस आइलेंड पे उस आइलेंड पे ए का और उसकी गैंगे बाकी सारे मेंबर मिलके उससे लड़ने में कामियाब पार होते हैं उन्हेंने बहुत सा एविलेंज को कंट्रोल कंटेन भी कर लिया होता है इसी कारण मामला थोड़ा सा ओके होता है यह बाट टोगा को भी रिलाइज हो रही होती है कि जितने लोग कम ह होते जाएंगे उसकी मुवमेंट उतने जादा डिफिकल्ट होते जाएंगे पर टोगा को समझ नहीं आ रहा होता है कि वो क्या करें और उसी मुवमेंट में हम पो टोगा का जीनियस दिखाया जाता है ने लेटर भी यह कहता है कि टोगा ऐसी बंदी नहीं है जो कुछ खून नहीं है बलकि वो जो हाई लेवल नोमू आस्मान में उड़ रहा था उसको अट्रैक्ट करने वाला सीरम है जो की और वार वन ने उसको दिया है और उसी कार्ट वो नोमू तुरंट अटैक कर देता है फ्रॉपी के उपर और इसी भी टोगा को इनफ टाइम मिल जाता है फ्रॉपी में कनवर्ट होने के बाद ट्वाइस में कनवर्ट होने के लिए बेसिकली वो सोच रही होती है किससे फर्क नहीं पड़ता है कि अगर वो फाइट यहीं पे लड़ेगी या फिर वहां पे लड़ेगी उसको अपना काम तो करना ही होगा उसके पास जितना पूरोगी वो बोलता है हिमी कुटोगा तुम कहां जाना चाहती हो फिर वो कहती है कि मुझे लेगे चलो हॉक के बास मैं सारी हीरोस को मौर दूंगी हॉक से शुरू करते हुए और फिर वहां से चली जाती है बाकि सारे लोग उसको रोकने की कोशिश करते हैं पर आपिसली है दूसरे एपसोड में दिखाये गया था जहां पर डावी बोल रहा होता है कि तुम चाहे हसोगी चाहे रोगी कल तो आना ही है तो इन देट केस होगा हम लोग को हसना चाहिए क्योंकि अगर हम हसेंगे तो फिर आ गयाने माला कल बहतर हो सकता है फिर टोगा यूज करती है ट्वाइस कार्ड परफेक्ट मूव यानि की सैड मैंस, टेथ परेड, इंफिरिट डबल्स और फिर हमको बहुत सारे दिखाये जाते हैं डबल्स जो की कम्प्रीटली एक मौटन का शेप ले चुके होते हैं और इसी के साथ साथ लास्ट बैटल शुरू होने लगती है इन स पर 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 विश्वास अपना डालेंगे पर कुछ लोग तो एक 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 कमेंट पढ़ दे हैं तो आप तो अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो उसको जरूर बताईगा फिलाल तो बस फिलाल के लिए तो इतना ही so thank you for watching, comment करना बिल्कुल भी मत बूलेगा and be the watcher